हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले ऐसे चार स्टॉक्स जो कि अगर देखा जाए तो penny स्टॉक से तो बेहतर ही है। मतलब बहुत सारे लोग penny stocks में पैसे लगाने जाते हैं। सो मुझे ऐसा लगता है कि penny स्टॉक से अच्छा अगर आप लोग इन स्टॉक्स की ओर अगर देखोगे तो कुछ तो आप लोगों को होप यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। अभी पेनी स्टॉक मतलब कौन से, ऐसा कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है, बट बहुत ही छोटे, मतलब दस रुपये के भी नीचे हम लोग को देखने को मिलते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करने वाले स्टॉक्स, राइट। उसमें से कोई, हम कह सकते हैं हज़ार दो हज़ार में से कोई एक ऐसा स्टॉक रहता है, मतलब परसेंट अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही छोटे परसेंट के टर्म में अगर हम लोग बात करें तो कोई एक स्टॉक ऐसा रहता है जो कि उसमें से हम लोग को उभर कर आगे बढ़ते हुए देखने को मिलता है। वरना मैक्सिमम अगर आप लोग देखोगे तो 99.999% जितने भी स्टॉक्स है वो वही के वहीं पे रह जाते हैं। सो, ऐसे कुछ स्टॉक्स मैं आपको बताने वाला हूँ जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि वो पेनी स्टॉक से तो बेहतर ही है, मतलब वहाँ पे हम लोग को कुछ ना कुछ यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि उम्मीद की किरण तो हम लोग को यहाँ पे कुछ ना कुछ देखने को मिलती है। सो, कौन से ऐसे स्टॉक है उसी को हम लोग यहाँ पे देखना है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना, फ्री Stock Market Classes को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड आज के दिन आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, तीन वीडियोस की लिंक नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो, दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहला कोई स्टॉक है तो उसका नाम है I R F C। Yes दोस्तों, अभी I R F C की बात करें तो कोई पेनी स्टॉक नहीं है, राइट। बट ये पेनी स्टॉक से अच्छा तो है। अगर आप लोग कोई भी ऐसा पाँच दस रुपये का स्टॉक खरीदने जाते हैं, उससे अच्छा पच्चीस रुपये का ये स्टॉक खरीदोगे तो आप लोगों को एक अश्योरिटी तो मिलेगी कि कुछ ना कुछ आप लोगों को रिटर्न्स यहाँ पे मिल सकते हैं। सो दोस्तों जरूर कहना चाहूँगा इस कंपनी का कोई अस्तित्व खतरे में नहीं है, कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त है, सरकार का हाथ है इस कंपनी के ऊपर, कुछ भी इस कंपनी को होगा नहीं। हाँ, स्लो ज़रूर चलेगी इतना मैं आप लोगों को बता सकता हूँ। अगर आपको लग रहा है कि पच्चीस का पचास फटाफट हो जाएगा, पच्चीस का पचास क्या सौ भी हो जाएगा, बट उसको वक्त लगेगा। बस ये एक ही डिसएडवांटेज है जो कि आप लोगों को झेलना है, मतलब टाइम देना पड़ेगा। सो किसी भी penny stocks में पैसा लगा के अपनी किस्मत आजमाने से अच्छा मुझे ऐसा लगता है कि आप I R F C जैसे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी जो कि रेलवेज को फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली एन बी एफ सी है, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, जो कि एक कंप्लीटली मोनोपोली भी एंजॉय करती है, उसमें अगर आप लोग पैसा लगा दोगे तो आपका पैसा सेफ भी रहेगा एंड ग्रो होने की आप लोग आशा भी वहाँ पे रख सकते हो। सो I R F C ये पहला स्टॉक है जो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप पेनी स्टॉक से अच्छा ऐसे स्टॉक को यहाँ पे पिक कर लेते हो तो शायद से आप लोगों को फ्यूचर में अच्छे खासे रिटर्न्स मिल सकते हैं। बट अगेन कहना चाहूँगा डिस्क्लेमर, बहुत बड़ा डिस्क्लेमर क्या है कि यहाँ पे आप लोगों को पेशेंस बहुत ही रखना पड़ने वाला है। सो I R F C ये तो पहला स्टॉक हो गया। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि लिस्टिंग गेन के लिए नहीं, बट अगर आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के बारे में विचार कर सकते हैं। 46% की डिलीवरीज फिलहाल हम लोग को I R F C में यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये तो हो गया पहला स्टॉक। सेकंड स्टॉक यहाँ पे बताना चाहूँगा, but along with the big disclaimer, इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, जब ये स्टॉक बीस अठारह रुपये के आसपास था तभी मैंने सेम वीडियो बनाया था, आप लोगों को बताया था कि आर वी एन एल भी एक ऐसा स्टॉक है जो बहुत ही शानदार है, बट फिलहाल अगर आप चाहो तो ओ एफ एस के बाद इसको यहाँ पे आप लोग पिक कर सकते हो। अगर अभी आप पिक करोगे एंड उसके बाद सडनली अगर ओ एफ एस आ जाता है तो हम लोग बोल सकते हैं एक, आ, मतलब ये लक की बात है, ओ एफ एस कब आएगा किसी को पता नहीं है, राइट। तो आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, बट ये कंपनी खराब नहीं, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ। अभी तीस रुपये में आपको कौन सा स्टॉक मिलेगा फंडामेंटली स्ट्रांग, अगर देखा जाए तो क्या आर वी एन एल डूब सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, ये भी रेलवे से ही जुड़ा हुआ है, राइट। इसका बीच में हम लोगों ने देखा था दस रुपये तक गिर गया था, दस रुपये से आज बत्तीस रुपये। एंड मैं बार बार जो आप लोगों को हमेशा दिखाता हूँ कि जिन लोगों ने इसको इनिशियल स्टेज में खरीदा था I P O के स्टार्ट से अभी तक की अगर हम लोग बात करें साठ सत्तर परसेंट के रिटर्न्स वो कमा चुके हैं। सो ये भी company rather than investing in penny stocks, जहाँ पे मतलब पता नहीं कि क्या होगा नहीं होगा, एक दो रुपये के स्टॉक रहते, चार पाँच रुपये के, जो कि एक ज़माने में हज़ार के थे आज चार रुपये के, ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करने से अच्छा इन स्टॉक्स में करो, थोड़ी सी क्वांटिटी कम मिलेगी बट कुछ तो आप लोगों को उम्मीद की किरण यहाँ पे देखने को मिल सकती है। एंड ये स्टॉक कोई खराब नहीं है, ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग SHARE है, सिर्फ थोड़े से स्लो चलते हैं, इसलिए आप चाहो तो इन स्टॉक्स के ऊपर नज़र भी रख सकते हो। बट अगेन जो मैं बार बार आप लोगों को बताता हूँ कि ओ एफ एस का खतरा यहाँ पे बना रहेगा। ओ एफ एस मतलब खराब बात नहीं है, बट हम लोग कह सकते हैं कि एक गिरावट वहाँ पे आ जाते हैं, डिस्काउंट के ऊपर वो स्टॉक्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आरकॉन इंटरनेशनल में देखने को मिला, कोई आरकॉन इंटरनेशनल वो खराब नहीं हुआ, वो कमबैक जरूर करेगा। सिर्फ वो एक ही बात मैं आपको बताना चाह रहा था, वरना आप यहाँ पे देख सकते हैं डिविडेंड भी देता है ये कंपनी। पहले अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही छोटा डिविडेंड था, उसके बाद एक रुपये से भी ज़्यादा का डिविडेंड, I R F C में भी डिविडेंड देखने को मिल रहा है। मतलब एक penny स्टॉक, एक दो रुपये का स्टॉक खरीदने से अच्छा इसी स्टॉक को खरीद लो, एक दो रुपये का आपको डिविडेंड ही मिल जाएगा, राइट। तो ये स्टॉक खराब नहीं है, सिर्फ इससे रिलेटेड जो वार्निंग थी वो मैंने आपको बता दी है कि ओ एफ एस का खतरा कभी भी यहाँ पे आ सकता है। लगभग एक साल और है इस कंपनी के पास, उसके बीच में ही सरकार अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे ज़रूर बेचेगी SEBI के रूल्स कंप्लाई करने से रिलेटेड। सो penny स्टॉक से अच्छा एंटर करने से अच्छा आप I R F C, R V N L को अगर प्रेफरेंस दोगे तो अच्छा खासा रिटर्न आपको मिल सकता है। देन अगर हम लोग बात करें तो इससे पहले भी मैं आपको बता चुका था कि ट्राइडेंट तीन रुपये का था, छः रुपये, छः रुपये का था तभी वीडियो बनाया था, बीच में मार्केट गिरा था जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं था, तो तीन रुपये तक आया था तभी मैंने वीडियो बनाया था। देन आठ रुपये भी बनाया था, दस रुपये के ऊपर भी बनाया था। तो ट्राइडेंट भी उसी टाइप का स्टॉक है दोस्तों कि ये एटलीस्ट देखा जाए तो पेनी स्टॉक है नहीं, वो तो स्प्लिट के कारण हम लोगों को नीचे देखने को मिला था। इसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो mid cap small cap type का ये कंपनी है, बट इसका जो साइज है वो छोटा हम लोगों को देखने को मिलता है। सो ट्राइडेंट की अगर हम लोग बात करें, वापस कहना चाहूँगा दोस्तों ये जो छोटे स्टॉक्स है ना, तो प्रॉब्लम क्या होता है, लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्वांटिटी खरीदते हैं इस उम्मीद में कि ये फटाफट आगे भागेगा। मतलब तीन से उसकी फोर्टीन रुपीज़ की जो जर्नी है वो बहुत ही सॉलिड है, बट मैं आपको बताना चाहूँगा बीच में बहुत ही ज़्यादा स्लो हो चुका था। अगर एक साल की बात करें तो ये रिटर्न ज़बरदस्त देखेंगे, वन सेवेंटी फाइव परसेंट के रिटर्न, जो कि मैक्सिमम लोग एंजॉय भी कर रहे हैं यहाँ पे, हंड्रेड परसेंट के भी रिटर्न। बट अगर आप पाँच साल का चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप लोग देख सकते हो ये जो टॉप पे अभी बैठा है, इसके पहले की ये जर्नी देख लेना। ये पेनी स्टॉक में ऐसी चीज़ें रहती है कि बिल्कुल शांत रहते हैं एंड सडनली हम लोग को जंप देखने को मिलता है। सो ट्राइडेंट अगर हम लोग बात करें, ये पेनी स्टॉक तो नहीं है but better than penny stock है, इतना तो मैं आप लोगों को बता सकता हूँ। इसका अर्थ ये बिल्कुल भी नहीं कि आप लोग बहुत बड़ा क्वांटिटी इन स्टॉक्स को खरीद के रखो, धीमे धीमे करके आप चाहो तो अपनी लेवल यहाँ पे बढ़ा सकते हो। सो ट्राइडेंट की भी अगर हम लोग बात करें तो बीच में हम लोगों ने कुछ अच्छे न्यूज़ भी देखे थे, 44% की डिलीवरीज ट्राइडेंट में हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो अभी तक तीन स्टॉक मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया, I R F C, R V N L and Trident, जो कि मुझे पेनी स्टॉक से बेटर नजर आते हैं। एंड लास्ट कोई स्टॉक है तो येस बैंक। अगेन कहना चाहूँगा येस बैंक को बहुत सारे लोग मेरे जो वर्डिंग्स है उसको गलत फ्रेम में लेते हैं। मैं कोई येस बैंक को ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सुपर डुपर है, ये बहुत ही मुश्किलों से गुजरते वाला बैंक है एंड आगे भी मुश्किलें ज़रूर रहेगी। अगर आपको बैंकिंग स्टॉक खरीदना है, मैं बार बार बताता हूँ आपको कि बैंक में, में आगे जाके दिक्कतें होने वाली है एन, एन पी ए से रिलेटेड, तो ऐसे सिचुएशन में हमेशा H D F C, I C I C I, Kotak, Axis, ये बैंक आपको ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स दे पाएंगे, सिक्योरिटी दे पाएंगे, स्टेबिलिटी दे पाएंगे। A U small finance bank उसके बाद में आते हैं। एंड आखिरी में अगर आपको कोई चाहिए, मतलब फेडरल बैंक भी अच्छा है, आखिरी में अगर आपको कोई चाहिए तो येस बैंक आप लोग विचार कर सकते हो। बट ये टेबल घुमा मत देना कि पहले हम लोग को येस बैंक एंड then बाकी के बैंक। येस बैंक छोटा प्राइस में देखने को मिल रहा है, इसलिए आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, बट ऐसी बात नहीं है दोस्तों, यहाँ पे रिस्क ज़रूर बनी रहेगी। M S C I index, mutual fund ने जगह देना, लार्ज कैप की अगर हम लोग बात करें उसमें जगह मिलना, ये वाकई में हम लोग कह सकते हैं कि पॉजिटिव न्यूज़ ज़रूर है। बट अभी भी हम लोगों ने हमारे इमोशंस के ऊपर कंट्रोल रखने एंड आगे काम करना है, मतलब जितना हो सके मिनिमम इन्वेस्टमेंट रखना है। जैसे जैसे वो स्टेप्स आगे बढ़ते चला जाएगा, ट्वेंटी रुपीज़, ट्वेंटी फाइव, थर्टी, तब हम लोग थोड़ा थोड़ा करके क्वांटिटी बढ़ा लेंगे एंड ये थर्टी तक जाएगा, मतलब ऐसे नहीं जाएगा, रिजल्ट अच्छे आएंगे, एन पी एस घटेंगे, ये सारी चीज़ें अगर होती है तो हम लोग कह सकते हैं कि येस बैंक भी आगे अच्छा खासा कारोबार यहाँ पे कर रहा है। बट इतना तो हम लोग कह सकते हैं कि better than penny stock, yes, क्योंकि ये पुराना येस बैंक नहीं, अभी जो का जो येस बैंक है वो सारे बैंकों का सपोर्ट है इसको एंड डेफिनेटली एक थोड़ा सा स्टेबलाइज स्टॉक हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट अननेसेसरली अनप्रैक्टिकेबल कोई टारगेट सेट मत करना कि एक साल में ये डेढ़ सौ जाने वाला है, ढाई सौ जाने वाला है, ऐसी कोई चीज़ें नहीं है। इससे भी छोटे बैंक्स अवेलेबल है पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे वाले, जो कि इससे भी ज़्यादा स्टेबल है, वो भी धीमे धीमे करके आगे यहाँ पे जा रहे हैं। बट इतना मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि ये चार स्टॉक्स हम लोग को पेनी स्टॉक से तो ज़्यादा अच्छे नजर आते हैं, कुछ तो स्टेबिलिटी आप लोगों को देखने को मिल रही है। थर्टी फोर परसेंट की डिलीवरीज आज येस बैंक में देखने को मिल रही है। सो ये चार स्टॉक दोस्तों मैं वापस कहना चाहूँगा, यहाँ पे बड़ा इन्वेस्टमेंट करना नहीं है। अगर आप लोग बोलते हैं ना पेनी स्टॉक में बचा हुआ पैसा रद्दी, रद्दी स्टॉक्स में बोलता था, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि रद्दी, पेपर की रद्दी जो बेचने के बाद जो पैसा आता है उनको पेनी स्टॉक में आप लगाते हो, इससे अच्छा आप चाहो तो इन स्टॉक्स में लगा सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को अच्छे खासे रिटर्न भी मिल सकते हैं, राइट, एंड स्टेबिलिटी भी हम लोग को देखने को मिल रही है। बट एक ही चीज़ है, इस इधर टाइम देना पड़ेगा, जितना छोटा स्टॉक ना उतना ज़्यादा टाइम होल्ड करना पड़ता है, राइट। सो वापस कहना चाहूँगा, ये कोई मेरे रिकमेंडेशन नहीं थे, मैं आपको सिखाने की कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ एंड आपकी जो रिक्वायरमेंट थी उसी के हिसाब से वीडियो बनाने की कोशिश करते रहता हूँ। सो कोई भी डिसीजन लेने से पहले प्लीज़ स्टडी करना, ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, राइट, क्योंकि जैसे मैंने आपको बता दिया रिस्क हर एक स्टॉक के साथ इन्वॉल्व जरूर रहती है। सो आई आशा करता हूँ वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।